पथरीला सोना, कपड़ा खुलता है, अंतर मन कहानी संग्रह, ढलती सूरज की रोशनी, पूछो इस माटी से, मैं और मेरी कथाएं जैसी पुस्तकें जिन्होंने लोकप्रियता के नए आसमान छुए हैं। एक ऐसे सुप्रसिद्ध साहित्यकार की पुस्तकें जो हिंदी के विख्यात लेखक, व्यंग्यकार, नाटककार, उपन्यासकार तथा कहानीकार की पुस्तकें भी हैं। इन पुस्तकों के लाखों राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय पाठक भी हैं। आप है Ramdeo Dhoorundhur। मॉरिशस जैसे छोटे टापू को हिंदी की विशाल दुनिया में आपने एक खास स्थान दिया। जन्म 6 जून 1946, शिक्षा हिंदी कक्षा उत्तम, आयु 76, रचनाएं अपने नाम पर 32 रचनाएं। रामदेव जी नमस्ते।
नमस्ते।
Hindi Sahitya Mauritius Ka नामक कार्यक्रम में आपका हम स्वागत करते हैं। कार्यक्रम की शुरुआत हम इस कथन से करते हैं कि जब हमारी बातचीत हो रही थी तो आपने कहा था कि मैं अपने देश का एक अटूट सिपाही हूँ, तो कहने का आपका क्या अर्थ था?
बहुत अच्छा प्रश्न आपने मेरे सामने रखा। जी हाँ, ये मेरा कथन है कि मैं अपने देश का अटूट सिपाही हूँ। तो इसमें मैं थोड़ा एक संशोधन कर देता हूँ। ये अटूट सिपाही का मतलब ये होता है कि मैं हिंदी का अटूट सिपाही हूँ, नागरिक हूँ, अपनी जगह सही है कि मैं अटूट सिपाही हूँ अपने देश का, लेकिन साथ-साथ मैं हिंदी का एक अटूट सिपाही हूँ। ये हो सकता है पता नहीं कब ये मैंने भी ये बात कही हो और ये बात आपने बहुत अच्छी उठाई है, लेकिन आज मैं इसी पर तटस्थ हूँ। मान लें कि यदि 20 साल पहले मैंने ये कहा हो तो मैं समझता हूँ कि वो मेरे लिए एक लीक बन गई है और उसी पर आज तक मैं अपने को केंद्रित रखता हूँ। बल्कि आज तो मैं उस पर और जम कर हूँ कि मैं हिंदी का अटूट सिपाही हूँ। और ऐसा है कि भारत तक मैंने अपनी ये बात मनवा दी है और लोग मानते भी हैं कि मॉरिशस में Ramdeo Dhoorundhur जो एक व्यक्ति हैं, हिंदी का लेखन करते हैं, तो ऐसा लगता है कि वे हिंदी के अटूट सिपाही हैं। और ये जो शब्द जिस तरह से मैंने कहा है, तो मैं समझता हूँ कि ये मेरी आत्मा से निकली हुई बात है। हो सकता है कि देखिए, मैं एक बात हमेशा इस तरह से कहता हूँ कि शब्द जो होते हैं वो ब्रह्म होते हैं। आदमी मिट जाता है, लेकिन जो लिख चुके हम, जो हमने लिख दिया वो रह जाता है, अस्थायी रह जाता है। जैसे कि देश रह जाता है, उसी तरह से हम जो लिखते हैं वो रह जाता है।
तो मैं ऐसा मानता हूँ कि अटूट सिपाही कहने के पीछे मेरा उद्देश्य यही तो रहा, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि एक तो मैं अपनी भाषा, जो मेरी अपनी आत्मा की भाषा है हिंदी, इसमें मैं एक अटूट सिपाही हूँ और अटूट सिपाही होने के पीछे मेरी ये भावना है कि मैं यथासंभव इस भाषा में लेखन करूं, करता रहूं। और मैं ऐसा मानता हूं कि मैंने अपना जीवन हिंदी को दे दिया है और बार बार मैं अपने को वहीं लौटाऊंगा। इस अर्थ में, इस परिभाषा में मैं हिंदी का एक अटूट सिपाही हूँ।
अभी हम 2022 में है, लेकिन चलिए थोड़ा सा हम अ, भूतकाल में चलते हैं, उन्नीस सौ उनहत्तर की बात करते हैं, जब आप अपनी उत्तमा की कक्षा पूरा कर रहे थे। फिर उसके बाद आपने हिंदी का ही रास्ता क्यों अपनाया, जबकि आपके पिताजी मजदूर थे, आप भी खेती बाड़ी करते थे, तो हिंदी का ही रास्ता क्यों?
देखिए रितेश जी, आपका ये प्रश्न मुझे मेरे अपने अतीत में ले जा रहा है और मैं बहुत खुश हूँ कि ये प्रश्न आपने मेरे सामने रखा है। और मैं जो अभी आपसे कह रहा हूँ कि जब से मैंने फेसबुक में लिखना शुरू किया, मैं इसी की व्याख्या करता आ रहा हूँ। तो ये जहाँ की बात आपने उठाई है, ज़रूर उन दिनों मैं जवान था, 24-25 साल की मेरी उम्र रही थी और ये बोलते, बल्कि मेरा एक उपन्यास आ रहा है मेरे जीवन पर आधारित 350 पन्नों का, कल ही उसका कवर मेरे पास आया, मैंने फाइनल किया है उसे। वो मेरे जीवन पर आधारित उपन्यास है। आद्यंत 350 मेरे जन्म से लेकर अभी तक जो मेरा जीवन रहा है, उस उपन्यास में इसकी व्याख्या है। मेरे पिताजी, मेरी माँ जो थी, हम, मेरा जो अपना संस्कार रहा है वो मजदूर का संस्कार रहा है। ये लोग खेती बाड़ी करते थे, दूसरों के खेतों में काम करने वाले लोग थे। और जब मेरी पढ़ाई बीस पच्चीस की उम्र के बीच मेरी पढ़ाई जब ख़त्म हुई तो मैं भी मज़दूर हो गया था। मैं खेतों में काम करने वाला आदमी था। और आपका प्रश्न ये रहा था कि मेरी पढ़ाई जब हो गई और मैं हिंदी की ओर आ गया, मैं इसका उत्तर आपको देता हूँ। ऐसा रहा था, ये बात सही है कि अन्य विकल्प था मेरे पास, मैं अंग्रेज़ी की ओर जा सकता था, क्लर्क बन सकता था, मुझे नौकरी मिल सकती थी, लेकिन ऐसा था कि मुझे घर में जो हिंदी का संस्कार मिल गया था और मेरे पिताजी, मेरे एक चाचा थे, भुवन नाम था उनका, वे तो मुझे बैठा कर हिंदी पढ़ाते थे।
और मेरे पिताजी संस्कारित आदमी थे, वो मुझे बिठा देते थे, कहते थे बेटे क्या पढ़ा तुमने, मुझे सुनाओ। तो मैं पुस्तक खोल कर हिंदी, और वो तो हिंदी ही समझेंगे, तो मैं उनको हिंदी सुनाता था। तो ये मेरे भीतर बैठता जाता था, बैठता जाता था। और ये संयोग हुआ कि मैंने हिंदी अध्यापन के लिए आवेदन भेजा और मुझे हिंदी अध्यापन की नौकरी मिल गई। टीटीसी में प्रोफेसर राम प्रकाश पढ़ाते थे, वहाँ मेरी भर्ती हो गई और मैं इस नौकरी में लग गया। तो अब आपका ये जो प्रश्न है कि क्यों मैं इधर आया, तो इसका उत्तर तो मैंने संक्षेप में आपको ये दिया कि मेरे घर का संस्कार रहा था। तो मैं ऐसा मानता हूँ कि यदि मैं उधर जाता, चला जाता, आज के परिप्रेक्ष्य में उसको सोच रहा हूँ कि आज मुझे हिंदी से जितना कुछ मिला है, क्या अंग्रेजी फ्रेंच से वो मुझे मिला होता? मुझे संदेह है। सही है, उधर जाने पर मेरी अपनी नौकरी होती, पैसा होता, परिवार अच्छा चलता, मेरा संस्कार कुछ और हो जाता। तब मेरा ये भारतीयता का जो संस्कार है शायद ये खत्म हो जाता, काफ़ी हद तक मैं ऐसा मानता हूँ। लेकिन जब मैं हिंदी का अध्यापक बन गया, और ये एक संयोग रहा था कि मैं अध्यापक बनने से पहले, रितेश जी आपको एक मज़ेदार बात सुनाता हूँ। हिंदी अध्यापक बनने से पहले मैं हिंदी में लेखन करता था, और आपने सोमदत्त बखोरी जी का नाम सुना होगा।
हम्म बिल्कुल।
सोमदत्त बखोरी जी एक पत्रिका निकालते थे अनुराग नाम से। उस पत्रिका में मेरी एक कहानी छपी थी। कहीं मैंने सुना था कि एक पत्रिका निकलती है, उसमें वो पता लिखा होता था, तो मैंने ये कहानी भेज दी थी। तो ये कहानी उनके यहाँ छप गई। तो ऐसा हुआ, जब ये कहानी छप गई, और ये कहानी जब छपी थी, मेरे जीवन की एक घटना है, मैं आपको सुनाता हूँ। ये कहानी जब छप गई थी, मैं गया था इंटरव्यू देने। प्रोफेसर राम प्रकाश जी मेरे सामने बैठे हुए थे। तो देखिए आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं अपने प्रश्न के दौरान। राम प्रकाश जी बैठे हैं, मैं उनके सामने हूँ। मैंने लोगों से, मित्रों से सुना था, बड़े गंभीर आदमी हैं, कठोर कठिन कठिन प्रश्न वो पूछते हैं। तो मेरे मन में ये दुविधा थी, चिंता थी, भय भी था कि मेरे सामने कौन सा प्रश्न आने वाला हो। तो मैं गया तो मुझसे पूछा कि नाम क्या है। स्वाभाविकता नाम पूछते कहाँ से आए हैं, तो मैंने अपना नाम कहा। वो पत्रिका अनुराग पत्रिका उनकी मेज़ पर थी।
हम्म।
तो मैंने उसमें मेरी कहानी है प्रतिज्ञा नाम से, और ये मैं मजदूर था, ये कहानी तब मैंने लिखी थी।
जिसमें आपके लेख थे, क्या बात है।
मैं कुदाल से काम करने वाला आदमी था और घर आने पर मैं लिखता था। ये जो उपन्यास की बात मैं अपने कर रहा हूँ, वो उपन्यास जो मेरा छपने वाला है, अपने रास्ते का मुसाफिर नाम है उसका, छप रहा है।
तो वो कहानी जिस पत्रिका में थी वो उनके सामने रखी हुई है। तो मैं तो एक तरह से आतंकित हूँ कि कौन सा प्रश्न मेरे सामने आएगा। तो पहला जो प्रश्न रहा था, अपना नाम बोलो, मैंने नाम कह दिया। तो क्या करते हैं? मैंने कहा कि मैं बस लिखता हूँ। क्या लिखते हैं? आपके सामने ये जो पत्रिका है ना, इसमें मेरी एक कहानी है।
क्या बात।
प्रकाश, राम प्रकाश चौंक गए, इसमें कहानी है?
इंटरव्यू देने की ज़रूरत ही नहीं है।
हाँ, इंटरव्यू के दौरान है।
हाँ।
तीन पूछने वाले तीन थे, एक ठाकुर दत्त पांडे थे और उन दिनों क्यूरे थे, वो अंग्रेजी में पूछने वाले हैं और अंग्रेजी मेरी तो साधारण थी, मैं डर रहा हूँ। तो पत्रिका देखने पर कहा, ओ आप कहानी लिखते हैं? देखा, कहा अरे वाह, जाइए आपका इंटरव्यू हो गया।
आपके आने से पहले आपका नाम पहुंच गया था।
हाँ, मेरा नाम कहा कि अच्छा पत्रिका में तो मेरा नाम है। उन्होंने कहा कि जाइए। तो पांडे जी मुझे देख रहे हैं, क्यूरे जी मुझे देख रहे हैं, अभी मेरा इंटरव्यू अधूरा है और इन्होंने मुझे कह दिया जाने को। मैं खड़ा हो गया, दुविधा है कि मुझे लिया जाएगा कि न लिया जाएगा। एक मिनट में मेरा इंटरव्यू खत्म हो गया था, बिना अंग्रेजी में पूछे मुझे वहाँ से निकाल दिया गया।
हम्म।
और दो दिन बाद मेरे घर टेलीग्राम आ गया कि मुझे अध्यापन के लिए मेरा चयन हो गया है। तो ये प्रोफेसर राम प्रकाश दे, जिन्होंने मेरी एक कहानी की बदौलत मेरा चयन हो गया, इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि ये सरस्वती का वरदान था मेरे सिर पर।
ऐसे समझ सकते हैं कि हिंदी आपकी आत्मा की भाषा है और इसी हिंदी के ज़रिए आपने अनेक पुस्तकें लिखी है, अनेक रचनाएं करी है। तो हम ये यह प्रश्न पूछना चाहते हैं कि आपके लेखन प्रक्रिया के बारे में थोड़ा सा हमें बताइए, किस तरह से आप लिखते हैं, विचार कहाँ से आता है?
जी हाँ, देखिए लेखन ये समझिए कि जो एक विद्यार्थी परीक्षा देने जाता है तो उसके सामने प्रश्न पत्र होता है, उसके हिसाब से वो देखकर उसका उत्तर देता है। तो लेखक के सामने एक दूसरी चीज़ होती है, लेखक के सामने कुछ लिखा नहीं होता है, लेकिन लेखक के सामने घटना होती है प्रत्यक्ष रूप से, अलिखित,
सामने कोरा कागज होता है।
कोरा कागज भी ना हो, वो उसके दिमाग में होता है कि मुझे लिखना क्या है। कहीं से भी वो समेट कर बटोर कर अपने दिमाग में समेट लेता है, उसको वो लिखता है। तो ये लेखन प्रक्रिया जो रही है, देखिए लेखन प्रक्रिया की बात बड़ी गंभीर प्रक्रिया है ये। ऐसा है कि उन दिनों मेरे दो चार मित्र थे और हमने लेखन साथ साथ शुरू भी किया था। तो उन लोगों ने मुझसे कहा नहीं था, मैं साधारण था और उन्हें आगे मुझसे नौकरी मिल गई थी। तो उन्होंने बाद में मुझसे कहा था कि उन्होंने लेखन के लिए भारत से कोर्स लिया है।
हम्म।
ज़रिए, पत्र के ज़रिए वो कोर्स मतलब चलाते थे।
आपके मॉरिशन मित्र के
हाँ, उन दिनों मेरे मित्रों ने ये कोर्स लिया था कि पैसा दे देते थे, उनके पास प्रश्न आता था, बात करते थे, क्योंकि आज की तरह सुविधा तो नहीं थी, जो कुछ होता था पत्रों के माध्यम से होता था। तो वो प्रश्न भेजते कि कहानी इस तरह से लिखी जाती, इस तरह से, इस तरह से, तो एक साल वो करते थे और सफल हो जाते थे, प्रमाण पत्र मिल जाता था। मेरे साथ ऐसा नहीं था। मैं क्या करता था, जब जैसा कि मैंने कहा कि मैं लिखता था तो मैं घटनाएं समेटता था, बाहर में मैं लोगों से मिलता था, ये मैं एक प्रकृति हो गई थी, मैं लोगों से मिलता था, बात करता था, जो जीवन होता था, मेरा अपना जो जीवन है, जो बाहर का, समाज का, देश का जो जो समस्याएं हैं, जो कुछ है, वो मैं सुनता था, वो मैं समेटने का प्रयास करता था। और ऐसा है कि दस चीज़ें मैं समेट लूँ तो इसमें से कम से कम मैं एक कहानी निकालता था और उसे मैं लिखता था। तो सबसे बड़ी बात मेरे लिए ये हुई, मैं ऐसा सोचता था कि कहानी मेरे लिए एक सशक्त माध्यम है, क्योंकि कहानी जो है ना वो स्वयं जीवन है। कहानी, मैं ऐसा मानता हूँ कि हमारा जीवन जो चालित जीवन है, जो जीवन चल रहा है, स्वयं एक कहानी है ये। तो मेरे लिए सबसे बड़ी बात ये रही थी, जो बाहर की कहानी है, जो मेरी कहानी है, इसका मैं समन्वय करूं। और मैंने लिखने का प्रयास किया और मैं समझता हूं कि अच्छी ही कहानियां मैंने लिखी हैं। और लिखते लिखते लिखते, ऐसा नहीं कि पहली जो कहानी मैंने लिखी हो वही अंतिम है। आदमी का लेखन कभी पूरा नहीं होता है, जीना भी कभी पूरा नहीं होता है। अंतिम सांस तक भी हम ये सोचते रह जाते हैं मुझे करना है, और मृत्यु आ जाती है। जीवन खत्म हो जाता है लेकिन सपने अधूरे रह जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि एक लेखक की भी यही नियति है, यही उसका जीवन है, और वो हमेशा सोचता रह जाता है। मैं ये सोच रहा रहता हूँ कि मैंने अपना अंतिम लेखन अभी नहीं किया है, बेहतर आना है और वो आएगा नहीं, मैं चला जाऊँगा, मैं ऐसा मानता हूँ।
रामदेव जी को जब भी समय मिलता है अपने लेखन की दुनिया में लौट जाते हैं। बच्चों के विवाह के उपरांत अपनी धर्म पत्नी के साथ रहते थे। आज पत्नी घरवासी से स्वर्गवासी हो गई और रामदेव जी अपने सारे समय लेखन को देते हैं। वे अधिकतर गद्य लिखते हैं और समाज की सच्चाइयों को अपनी कहानियों के पात्रों द्वारा अपने पाठकों तक पहुंचाते हैं।
रामदेव जी, आपकी बहुत सारी रचनाएं हैं। आपकी रचनाओं को पढ़ने के बाद पता लगता है कि आप गद्य ज़्यादा पसंद करते हैं, पद्य नहीं। तो इसका कोई विशेष कारण?
देखिए, कोई विशेष कारण तो नहीं है, ये चयन की बात है। और ये बात तो आपके प्रथम प्रश्न के अंतर्गत इसका उत्तर मैंने थोड़ा दे दिया कि मेरे घर में कहानी चलती थी।
हम्म।
मेरे जो चाचा थे वो सुनाते थे और मेरे पिताजी जो थे वो कहानी सुनना पसंद करते थे, तो मैं उनको सुनाता था। और ये सब करने के लिए तो कविता नहीं चाहिए, ये सब करने के लिए तो गद्य ही चाहिए, बोला जाता है। तो मैं बोलता था और बोलते बोलते मेरी शैली बनती जाती थी। मैंने गद्य इसलिए चुन लिया, गद्य की परिभाषा तो यही है, कहानी, उपन्यास। मैंने गद्य चुन लिया, मेरी आत्मा में वो बैठ गया और मैं लिखने लगा। देखिए, मैं आज तक ऐसा नहीं कि मैं कविता पढ़ता नहीं हूँ, बल्कि मैं तो कविता ही ज़्यादा पढ़ता हूँ। फेसबुक में कविताएं आती हैं, मैं तमाम कविताएं पढ़ता हूँ और मुझे नहीं लगता कि भारत की जो सशक्त कविताएं रही हों, तमाम जो कवि रहे हों, उनकी कविताएं मैंने न पढ़ी हो, ऐसी बात नहीं है। सबकी कविताएं मैं पढ़ता हूँ, जयशंकर प्रसाद से लेकर आज तक के जितने सशक्त कवि हुए उन सब की कविताएं मैंने पढ़ी हैं और पढ़ भी रहा हूँ। लेकिन कविता में मेरा ध्यान कभी नहीं गया। तो मैं ऐसा मानता हूँ कि मैं जो लिखता हूँ, जो गद्य लिखता हूँ, उसी में मेरी कविता है।
आपकी पहली रचना के बारे में हम पूछना चाहेंगे, किस साल आपकी क्या उम्र उम्र हुई होगी जब आपने अपनी पहली रचना ल- लिखी थी?
बहुत सुंदर प्रश्न आपका। अ, ये तो बात हो गई कि मैं मजदूर था और मजदूर होते भी लेखन में मेरी रुचि रही थी। और ये कहानी की बात अभी मैंने आपको सुनाई थी राम प्रोफेसर राम प्रकाश वाली, लेकिन इससे पहले मॉरिशस में एक आदमी का नाम मुझे याद नहीं रहा है, लेकिन उनका सरनेम शर्मा था। वो एक अखबार निकालते थे हिंदी में, अखबार का नाम था कांग्रेस।
अच्छा।
हिंदी में निकालते थे। उन दिनों, आज तो हिंदी में एक भी अखबार नहीं निकलता, पत्रिका लगभग नहीं निकलती है, लेकिन आपको आश्चर्य हो कि उन दिनों पत्रिका अखबार हमारे यहाँ तमाम निकलते हैं। नवजीवन पत्रिका आप नहीं जानेंगे। हर रविवार को मैं लॉन्ग माउंटेन पढ़ने जाता था, दस सेंट में चार छः पन्नों का अखबार हमको मिलता था नवजीवन नाम से, विशुद्ध साहित्यिक पत्रिका। तो ये जो बात आप कर रहे थे, आपका जो ये प्रश्न रहा कि मेरी पहली कहानी वाली, तो मुझे याद आ रहा है कि कांग्रेस नाम की एक पत्रिका, एक अखबार निकलता था, वो मुझे मिल जाता था पढ़ने को।
किस साल की बात है ये?
ये पैंसठ सत्तर के आसपास की बात है, सिक्सटी फाइव सेवेंटी के बीच की बात है ये। आ, उस जब मैंने वो पता देखा और मेरे पास लिखित कहानी थी, तो उस पते पर मैंने वो कहानी भेज दी थी। आ, उस कहानी का शीर्षक, ये भी चर्चा मैंने अपने अखबार में की है, उस कहानी का शीर्षक था नेता।
अच्छा।
मतलब वो मेरा ही जीवन था कि मैं मजदूर हूँ, नौकरी करने जाता हूँ गोरों के खेतों में, और वहाँ पर मुझे ये ये प्रताड़ना, ये ये सज़ा, मैं मुझे तो नौकरी की प्रक्रिया में मार मिली है, आपको आश्चर्य हुआ। तो वो कहानी मैंने लिखी थी, बनाकर कहानी छप गई और वो कहानी मेरे पास डाक द्वारा पहुँच गई। और उन्होंने एक नोट लिखा था कि आकर उनसे मिलूं। और मुझे याद आता है, पोर्ट लुइस में सिनेमा दे फामी नाम का एक सिनेमा भवन था, जहाँ वो गार्डन है, उसी के आसपास सिनेमा दे फामी के इधर इस पार उनका दफ्तर था। मैं ढूंढते ढूंढते गया उनके दफ्तर, वो बैठे हैं पत्रिका के, तो उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया था, मुझे बुलाया था आशीर्वाद देने के लिए, बेटे तुमने बड़ी अच्छी कहानी लिखी है, मैं तुम्हारा घर नहीं जानता हूँ, इसलिए मैंने तुम्हें बुलाया है, लिखना, तुम अच्छी कहानी लिख सकते हो। मैं ऐसा मानता हूँ उस आदमी की दुआ थी, आशीर्वाद था, ये पहला आशीर्वाद था मेरा लेखन का। और दूसरा आशीर्वाद मेरा ये हुआ राम प्रकाश वाला।
तो उस समय जब पहली पहली बार आपकी रचना अ, प्रकाशन में आई तो आपकी भावना के बारे में हम जानना चाहते हैं, आपकी प्रक्रिया क्या थी, रिएक्शन क्या था?
देखिए, ऐसा कहा जाता है मैं लेखक हूँ, तरह तरह के विचार आते हैं। जो एक लेखक होता है ना, उसके भीतर बहुत कुछ होता है। उसके भीतर स्त्री होती है, उसके भीतर जानवर होता है, उसके भीतर राक्षस होता है। ये बाहर से उठाकर अपने भीतर समा लेता।
मतलब सारे नौ के नौ रस एक कवि के भीतर एक साहित्य
हाँ, उसके भीतर वो समाया होता है।
आपका ये जो प्रश्न है कि वो मेरी प्रक्रिया क्या रही होगी, कि मुझे ऐसा लगता है और मुझे अच्छा लगेगा कि इसका उत्तर मैं आपको इस तरह से दे रहा हूँ कि एक नारी नौ महीने तक अपने पेट में एक संतान की पीड़ा का सहन करती है। वो नौ महीने तक पीड़ा का संवहन वो करती है, जहाँ भी जाती है वो बच्चा उसके साथ है।
क्या बात।
एक नारी की पीड़ा हम पुरुष अनुभव नहीं कर सकते, वही महसूस कर सकती है। लेकिन जब संतान को जन्म वो देती है, वो क्षण उसका निराला होता है, उसमें वो डूब जाती है, सारी व्यथा भूल जाती है। मैं ऐसा मानता हूँ।
बहुत सुंदर।
हम्म। तो एक लेखक का भी मैं ऐसा मानता हूँ कि जब मैं एक रचना लिखता हूँ, बड़े कष्ट से मैं उसको शुरू करता हूँ, लेकिन जब वो पूरा हो जाता है तो मुझे बड़ा आत्मा, आ, बड़ी आत्मा में समझिए कि एक गदगद की भावना आ जाती है कि मैंने एक रचना कहाँ से शुरू किया था और कहाँ लाकर उसे पूरा करता हूँ। ये भी समझिए कि प्रसव की पीड़ा के बाद का अपना अंत होता है, अपनी खुशी होती है। मैं ऐसा मानता हूँ।
इस तरह का उत्तर एक साहित्यकार ही दे सकता है, एक मतलब एक विशेषज्ञ ही दे सकता है।
मैं ऐसा मानता हूँ कि एक लेखक का उत्तर यही हो सकता है। इसी को सृजन की पीड़ा कहा जाता है। वो बच्चे को, संतान को देने वाली पीड़ा होती है, ये सृजन की पीड़ा है।